मेरे इस चैनल पे आप नए आए हो तो इसे आप सब्सक्राइब ज़रूर करिए और पास में लगे बेल आइकन को भी क्लिक अवश्य कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा अपलोड करी नई वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँच पाए। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है उनके लिए thank you.
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज हम इस वीडियो के अंतर्गत कुंभ राशि वाले जातकों का जुलाई का महीना किस तरीके का रहेगा, उनका भविष्यफल किस तरीके का रहेगा, इस वीडियो के अंतर्गत पूर्ण विस्तृत जानकारी जानेंगे। शनि आपकी क्या समस्त इच्छाएं पूरी करेंगे इस महीने के अंतर्गत? शुक्र के राशि परिवर्तन से आपका दाम्पत्य जीवन और आपके पार्टनरशिप में आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा या फिर आपको हानियों का सामना करना पड़ेगा, इस वीडियो के अंतर्गत हम संपूर्ण जानकारी जानेंगे दोस्तों। तो चलिए आइए जानते हैं दोस्तों, कुंभ राशि वाले जातकों का जुलाई का भविष्यफल किस तरीके का रहेगा। गोचर में ग्रहों की स्थिति के अकॉर्डिंग ये राशिफल तैयार किया गया है। तो सबसे पहले हम गोचर में ग्रहों की स्थिति जान लेते हैं। सूर्य आपके पंचम भाव में स्थित है, तो इस समय आपके संतान से सुख होने के पूरे पूरे योग बन रहे हैं। अचानक धन प्राप्ति के योग भी इस समय बन रहे हैं। सूर्य 15 जुलाई तक आपके पंचम भाव में रहेंगे। 16 जुलाई को वह छठे भाव में चले जाएंगे और बुध के साथ बुध आदित्य योग बनाएंगे। लेकिन राहु आपके छठे भाव में स्थित है, तो सूर्य और राहु की युति से ग्रहण दोष भी बन रहा है, तो थोड़ा आप संभल कर रहेंगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। अब हम शुक्र ग्रह की बात करते हैं। शुक्र ग्रह आपके छठे भाव में रहेंगे 3 जुलाई तक। उसके बाद वे सातवें भाव में चले जाएंगे, जो कि दाम्पत्य जीवन और पार्टनरशिप का घर माना जाता है। तो यह समय आपके लिए बहुत अनुकूल है, पार्टनरशिप के लिए भी और दाम्पत्य जीवन के लिए भी यह समय आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा जुलाई का महीना। बुध ग्रह आपके छठे भाव में रहेंगे और राहु के साथ युति होने के कारण वे जड़त्व दोष बना रहे हैं इस समय। गुरु आपके नवम भाव में रहकर आपके भाग्य को इस समय चमकाएंगे, यह आपके लिए बहुत अधिक अच्छा सहयोग है। और शनि आपके ग्यारहवें भाव में स्थित है, तो इस समय आपकी समस्त इच्छाएं पूरी होने के योग बन रहे हैं। मंगल और केतु की युति आपके बारहवें भाव में स्थित है, तो आप अपने गुस्से पर थोड़ा कंट्रोल रखेंगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि मंगल और केतु की युति से अंगारक दोष बन रहा है, जिससा जिससे हमें गुस्सा बहुत अधिक आता है। तो जुलाई के महीने में भी आप अपने गुस्से पर थोड़ा कंट्रोल रखेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। तो चलिए अब पूर्ण विस्तृत जानकारी जान लेते हैं कुंभ राशि वाले जातकों के लिए। सबसे पहले हम जान लेते हैं स्वास्थ्य की दृष्टि से कुंभ राशि वाले जातकों का जुलाई का महीना किस तरीके का रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो यह महीना आपका ठीक ठाक रहेगा, लेकिन आपको मानसिक परेशानियां हो सकती है। इससे आपकी सेहत पर बुरा असर पड़ सकता है। आपको हड्डियों के रोग या फिर आंख से प्रॉब्लम, आंखों के रोगों से प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए आप अपने खान पान पर सावधानी पर बरतें तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। गर्भवती महिलाएं भी अपने स्वास्थ्य का बहुत अधिक ध्यान रखेंगे तो उनके लिए ज्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि 27 जुलाई को चंद्र ग्रहण पड़ रहा है तो आप अपने स्वास्थ्य का बहुत अधिक ध्यान रखें। मैंने चंद्र ग्रहण के ऊपर एक वीडियो बना रखा है तो उसमें आप देख सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। सभी जातकों के लिए वह वीडियो है तो आप उसमें देखकर जान सकते हैं कि चंद्र ग्रहण वाले दिन आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। वैसे जुलाई के महीना आपके स्वास्थ्य की दृष्टि से ठीक ठाक रह सकता है। आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं व्यवसाय व जॉब के दृष्टि से जुलाई का महीना किस तरीके का रहेगा। इस महीने आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। व्यापार की दृष्टि से देखा जाए तो जुलाई का महीना भी आपके लिए अच्छा रहेगा। नौकरी पेशा वाले लोग और बिजनेस करने वाले लोगों के लिए कुछ खास फैसले यदि लेने हो तो वह बहुत ही सोच समझ कर लेंगे तो उनके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। वे अपने गुस्से पर थोड़ा कंट्रोल रखेंगे तो उनके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा, अन्यथा वे वाद विवाद में पड़ सकते हैं। दोस्तों, यदि आप पार्टनरशिप में कोई व्यवसाय करते हैं तो यह महीना आपके लिए सक्सेस के चांसेस बहुत अधिक ला कर रहा है, क्योंकि शुक्र आपके सातवें भाव में आ रहा है तीन जुलाई के बाद, तो ये आपके लिए बहुत अधिक सक्सेस के चांसेस बन सकते हैं। पार्टनरशिप व्यवसाय के लिए यह महीना बहुत ही अच्छा रहेगा। यदि आप शुक्र ग्रह से रिलेटेड कोई भी व्यवसाय करते हैं या फिर शनि ग्रह से रिलेटेड यदि कोई भी व्यवसाय करते हैं तो वह भी आपके लिए इस यह महीना फायदेमंद साबित सिद्ध हो सकता है। दोस्तों, नौकरी पेशा लोगों की इनकम इस महीने बढ़ सकती है। बिजनेस करने वालों के लिए भी यह महीना बहुत अधिक फायदा लेकर आ रहा है। इन एक्स्ट्रा इनकम के सोर्स आपको मिल जाएंगे। अपोजिट जेंडर वाले की मदद से आपको धन लाभ की प्राप्ति हो सकती है। किसी भी तरह की चल अचल संपत्ति में पैसा लगेगा और उससे आपको धन लाभ हो सकता है। यदि आप इससे पुराना कर्जा भी चुका सकेंगे इस महीने के अंतर्गत। सेविंग बढ़ाने के लिए आप internet, mutual fund, property, share, commodity आदि में निवेश करना आपके लिए बहुत अधिक शुभदायक रहेगा। आर्ट डिजाइनिंग, फैशन, आर्किटेक्ट और निर्यात से जुड़े हुए लोगों के लिए समय बहुत ही अच्छा रहेगा। सेविंग बढ़ाने में बहुत मेहनत आपको करनी पड़ेगी, लेकिन आपको पॉजिटिव परिणाम इसके बहुत अधिक मिलेंगे। दोस्तों, सर्विस क्षेत्र में आपके पदोन्नति के साथ साथ आपके ट्रांसफर के योग भी इस समय बन रहे हैं। यदि आप इस महीने के अंतर्गत अपना व्यापार बढ़ाना चाहते हैं, यदि उसे एक्सटेंड करना चाहते हैं तो यह बहुत अधिक अच्छा योग इस महीने के अंतर्गत बन रहा है। इससे आपको पॉजिटिव रिजल्ट अवश्य मिलेंगे। दोस्तों, भाग्य के सहयोग से अटके हुए कठिन कार्य आपके संपन्न हो सकते हैं। यदि आप विदेश में स्वयं को स्थापित करना चाहते हैं तो यह महीना भी आपके लिए अनुकूल स्थिति सही रहेगा। जो भी कार्य यदि आप करते हैं तो उसमें पूरी एकाग्रता रखें। आने वाले समय में कोई भी जिम्मेदारी भरा प्रोजेक्ट आपको दिया जा सकता है जिसे पूरा करने में आप कामयाब रहेंगे। लेकिन प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में थोड़ा तालमेल आप बिठाकर चलेंगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं घर परिवार की दृष्टि से जुलाई का महीना आप लोगों के लिए किस तरीके का रहेगा।
पारिवारिक जीवन आपका पिछले महीने से इस महीने ज़्यादा अच्छा रहने के योग बन रहे हैं। जिंदगी आपकी अच्छे से व्यतीत होगी। जीवन साथी का पूरा सहयोग इस महीने के अंतर्गत मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में भी खुशियां आएगी क्योंकि शुक्र ग्रह आपके सातवें भाव में स्थित हो रहे हैं, तो आपके दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आने के पूरे पूरे योग बन रहे हैं। लेकिन फिर भी आप अपने गुस्से पर थोड़ा कंट्रोल रखेंगे तो अच्छा रहेगा, अन्यथा आप पति पत्नी में भी कलह की संभावना बढ़ सकती है। आर्थिक स्थिति भी इस महीने आपकी बहुत अधिक अच्छा रह सकती है। अचानक धन प्राप्ति के योग आपके बन सकते हैं, लेकिन पैसे को, पैसे के मामले में आप सोच समझ कर लिए गए निर्णय अप्रत्याशित लाभ आपको पहुंचा सकते हैं। धन निवेश में किसी अनुभवी व्यक्ति की आप सलाह लेंगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। एक से अधिक प्रॉपर्टीज में आप निवेश कर सकते हैं इस महीने के अंतर्गत। इस समय घरेलू कार्यों में धन अधिक खर्च होने की उम्मीद है। अनावश्यक खर्चों पर आप प्रतिबंध लगाने की आवश्यकता है। मित्रों व भाई बहनों का भरपूर सहयोग इस महीने के अंतर्गत बनेगा। शुभ कार्य में धन खर्च होने के भी योग इस समय बन रहे हैं। जीवन साथी की एक तरफ से कोई कीमती उपहार आपको मिल सकता है इस महीने के अंतर्गत। और लव लाइफ वाले जातकों के लिए यह महीना थोड़ा उतार चढ़ाव वाला रहेगा। आपको मिले जुले नतीजे मिल सकते हैं। शुरुआती दिनों में पार्टनर से कुछ मामलों में आपके मतभेद हो सकते हैं। इन दिनों में आप अपने कुछ इच्छाएं आपको दबानी पड़ सकती हैं। आप एक दूसरे को समझने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। ये सब कुछ मंगल व केतु की युति के युति के कारण हो रहा है, इसलिए आप थोड़ा सा संयम रखेंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। आने वाले दिनों में आपका भी प्रेम यानी कि लव लाइफ बहुत अच्छी गुजरने वाली है। उनके अच्छे योग इस समय बन नहीं रहे हैं। सूर्य आपके पंचम भाव में स्थित है, इसलिए आपके इस समय संतान से सुख होने के पूरे पूरे योग बन रहे हैं। संतान से सुख किसी भी तरीके से हो सकता है। संतान की जॉब लग सकती है, संतान उत्पत्ति आपके घर में हो सकती है या संतान की शादी के योग इस समय बन सकते हैं। शनि भी आपकी इच्छा पूर्ति घर में विराजित है, तो इस जुलाई के महीने में आपकी समस्त इच्छाएं जो आप बहुत अधिक दिल से चाहते हैं वह पूरा होने के योग इस समय बन रहे हैं। अब हम बात करते हैं शिक्षा व प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले जातकों के लिए जुलाई का महीना किस तरीके का रहेगा। जॉब व प्रतियोगिता परीक्षाओं में अधिक मेहनत से ही आपको सफलता मिलेगी। आप अपना हंड्रेड परसेंट पढ़ाई में मन लगाइए, आपके सक्सेस के चांसेस तो बनते हैं, क्योंकि सूर्य आपके पंचम भाव में स्थित है तो आपके गवर्नमेंट जॉब के भी योग इस समय बन रहे हैं और गुरु भी आपके भाग्य भाव को चमका रहे हैं। इसलिए आप अपनी जी जान लगा दीजिए, अपनी मेहनत में कमी ना रखिए, आपके सक्सेस के चांसेस इस समय बन रहे हैं पूरे पूरे।
अब मैं आपको कुछ ऐसी शुभ तिथियां बताने जा रही हूं, यदि उन शुभ तिथियों पे आप कोई भी कार्य करेंगे तो आपके सक्सेस के चांसेस बहुत अधिक बढ़ जाएंगे दोस्तों। तीन, चार, सात, आठ, ग्यारह, बीस, इक्कीस, पच्चीस, तीस और इकतीस ऐसी तिथियां हैं जिन पर कोई भी आप शुभ कार्य करेंगे या फिर अपने व्यापार के लिए कुछ भी खरीदना चाहते हैं या फिर अपने घर के लिए कुछ भी खरीदना चाहते हैं, विशेष उपकरण हो सकते हैं, विशेष आइटम हो सकते हैं, तो आप इन तिथियों को खरीदेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा दोस्तों। और कुछ ऐसी अशुभ तिथियां बताने जा रही हूं आप, जिन पर यदि आप संभल कर चलेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। आप अपने स्वास्थ्य का बहुत अधिक ध्यान रखें इन तिथियों के दिनों में, और वाहन भी थोड़ा संभल कर चलाएंगे तो आपके अच्छे, आपके स्वास्थ्य के लिए वह बहुत अधिक अच्छा रहेगा। एक, नौ, दस, बारह, तेरह, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस ऐसी तिथियां हैं जिन पर आप थोड़ा संभल कर चलेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। अब जुलाई माह में ऐसे कौन से पर्व आ रहे हैं जिन पर यदि आप विशेष पूजा अर्चना करेंगे तो आपके जीवन में आने वाली सभी समस्याओं से आप निजात अवश्य पाएंगे दोस्तों। इक्कीस जुलाई को भरली नवमी है। इस दिन यदि आप कोई भी शुभ कार्य करना चाहते हैं, यानी कि जैसे कि गृह प्रवेश हुआ या फिर अपने व्यापार में कोई इनॉग्रेशन करना चाहते हैं या अपनी दुकान का कोई इनॉग्रेशन करना चाहते हैं या अपने घर पे कोई भी मांगलिक कार्य करना चाहते हैं, कोई किसी की सगाई हो गई या शादी हो गई, तो आप इस दिन करेंगे तो ये बहुत अधिक शुभ दिन माना जाता है दोस्तों। सत्ताईस जुलाई को गुरु पूर्णिमा है, तो इस दिन आप अपने गुरुओं का पूजन करना ना भूलें और उनसे आशीर्वाद लेना ना भूलें, और आप अपने माता पिताओं का भी आशीर्वाद इस दिन लेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। और सत्ताईस जुलाई को खग्रास चंद्र ग्रहण भी पड़ रहा है, तो इस दिन आप थोड़ा संभल कर रहेंगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। चंद्र ग्रहण के ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है, उसमें आप पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। तीस जुलाई को श्रावण मास का पहला सोमवार है, तो आप किसी भी शिवालय में जाकर पूरी विधि विधान से यदि पूजा अर्चना करेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। इस दिन आप रुद्राभिषेक भी करेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा यह रहेगा। और बारह ज्योतिर्लिंगों में से आप किसी भी एक के भी यदि दर्शन कर सकते हैं इस दिन तो अवश्य करिए, यह आपके लिए बहुत अधिक लाभदायक सिद्ध रहेगा। यह बहुत ही महत्वपूर्ण दिन माना जाता है श्रावण मास का पहला सोमवार। ये थी छोटी सी जानकारी कुंभ राशि वाले जातकों के लिए जुलाई का महीना किस तरीके का रहेगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, share करें और कमेंट्स जरूर करें कि।